बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students, how are you? I wish आप लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। तो सबसे पहले हमारे पास जो टॉपिक था वो टॉपिक था test of the presence of a charge. Basically ये गोल्ड लीफ इलेक्ट्रोस्कोप की मदद से होता है। तो इसमें सिंपली हमने ये पढ़ा था, a body can be tested for a charge in the laboratory with the help of an instrument called a gold leaf electroscope, यानी कि इसकी मदद से आप चार्ज के बारे में जान सकते हैं। और इसके अंदर हमने एक वीडियो भी देखी थी जिसके अंदर हमें मजीद इसके बारे में इंफॉर्मेशन मिली थी। एंड फिर हमारे पास था इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन इन नेचर, और इसके अंदर हमारे पास दो टॉपिक मौजूद थे। नंबर वन हमारे पास था लाइटनिंग और नंबर टू हमारे पास था लाइटनिंग कंडक्टर्स। तो बेसिकली लाइट हमारे पास, लाइटनिंग हमारे पास था when they becomes highly charge, यानी कि सिंपल वर्डों में हम इसको आसान करने के लिए हम इसको इस तरह से कह सकते हैं, cloud becomes charge when tiny water droplets or crystal of ice present in the clouds rub against each other. When they becomes highly charged, a large number of electrons jumps from one cloud to another or from cloud to the earth in the form of stream. This flow of electron produces a flash of lightning. इसके अंदर हमने डिटेल में पढ़ा था कि बेसिकली आपके पास जो क्लाउड्स होती हैं उनके अंदर ड्रॉप वाटर ड्रॉपलेट्स होते हैं या फिर क्रिस्टल्स ऑफ आइस प्रेजेंट्स होते हैं। जब ये आपस में रब होते हैं तो जब रब होते हैं तो हमने पढ़ा है कि वहां पर चार्जेस क्रिएट होती है और वहां पे इलेक्ट्रॉन्स क्या हो जाते हैं, मूव होते हैं एक क्लाउड से दूसरे क्लाउड में, और इसी वजह से आपकी जो लाइटनिंग होती है वो क्रिएट होती है, या तो वो एक क्लाउड से दूसरे क्लाउड या फिर वो cloud to earth with in the form of stream. This flow of electron, यानी कि ये जो फ्लोइंग होती है इलेक्ट्रॉन की, वहां से वहां जाना या वहां से नीचे आना अर्थ की तरफ, तो ये प्रोसेस जो बेसिकली होता है ये हमारे पास होता है लाइटनिंग। क्या होता है? लाइटनिंग। फिर हमारे पास है lightning conductors. Lightning conductors in order to protect a high building from damage to lightning, a pointed metallic rod called a lightning conductors. Basically आप प्रोटेक्ट करते हैं अपनी बिल्डिंग्स को अपनी बड़े बड़ी जो भी इमारतें होती हैं उनको प्रोटेक्ट करने के लिए आप क्या करते हैं, वहां पर एक मेटलिक रॉड लगाते हैं, जिसकी वजह से आपकी जो भी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स होती हैं वो डैमेज होने से बच जाती हैं और आपके जो भी चार्जेस होते हैं उसको क्या कर देती है, रिपेल कर देती हैं, जिसकी वजह से आपकी बिल्डिंग पे किसी किस्म का इफेक्ट नहीं होता। ये प्रोसेस बेसिकली होता है लाइटनिंग कंडक्टर्स। ये प्रोसेस क्या कहलाता है? Lightning conductors. अगर आप इसके बारे में मजीद जानना चाहते हैं तो बराए मेहरबानी लेसन नंबर टू आप अच्छी तरह से सुने। अब हम चलते हैं लेसन नंबर थ्री की तरफ। लेसन नंबर थ्री की तरफ जाने से पहले हमारे पास कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जिनका जानना हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। तो पहला क्वेश्चन है, why does the bulb light up? आपका लाइट क्यों देता है, आपका बल्ब आपको रोशनी क्यों देता है, कहां से आती है, वगैरह वगैरह। Will the trip is added bulb still glow if the cell is removed? अगर जलते हुए बल्ब में से अगर हम रिमूव कर दें उसका सेल को तो क्या आपका बल्ब जलता रहेगा? और दूसरी जगह पे लिखा हुआ है or if the wire is detached, या हम वायर को वहां से अलग कर दें तो क्या आपका बल्ब जलता रहेगा? सिंपल वर्डों में आपसे ये पूछा जा रहा है कि अगर आपके घर पर बल्ब जल रहा है तो अगर आप उसकी बैटरी को निकाल दें या आप उसके सेल को रिमूव कर दें तो क्या वो चलता रहेगा? और दूसरा आपसे ये क्वेश्चन किया जा रहा है कि अगर वहां पे वायर अटैच्ड है और आप वायर को अगर वहां से निकाल दें तो क्या आपका बल्ब चलता रहेगा, ग्लो होता रहेगा? और नीचे लास्ट में आपके पास क्वेश्चन है, if a wooden to the circuit will bulb still glow? अगर आप वुडन को अटैच कर दें उस सर्किट के साथ तो क्या आपका बल्ब ग्लो होता रहेगा? यस, ये सारे वो क्वेश्चंस हैं जो हमें बेसिकली वैसे ही आंसर्स आते हैं कि जनरली बल्ब क्यों जलता है, आपको पता होगा, उसको किसी सोर्स की जरूरत होगी, वो वायर किसी के साथ कनेक्ट होगी, इसी वजह से जल रहा होगा। बट ये जनरल क्वेश्चन है। आइए हम इसके कॉन्सेप्ट के बारे में पढ़ते हैं, बेसिकली ऐसा क्यों होता है और क्या ये बहुत ज्यादा जरूरी है समझने के लिए। ये तीन जो क्वेश्चंस आपसे पूछे गए बेसिकली ये इन्हीं टॉपिक से रिलेटेड है। जब आप उन क्वेश्चंस को अंडरस्टैंड करेंगे तो ही आप उसके आंसर्स को तलाश करने के लिए मूव होंगे। अब आपके पास पेज नंबर पचहत्तर है, current electricity.
An electric circuit is the pathway along which charge particle can flow. Electric circuit एक ऐसा रास्ता होता है या एक ऐसी पाथ होती है जहां से चार्ज पार्टिकल मूव होते हैं, चार्ज पार्टिकल एक जगह से दूसरी जगह पर जाते हैं। The cell is a source of energy which pushes the charge in the circuit. Basically cell आपके पास एक ऐसी सोर्स है, वो आपके जो आपके चार्जेस होते हैं उसको क्या करते हैं, मूव करवाता है, आपके चार्जेस को पुश करता है तक वो आगे को जाए, और इस तरह से आपकी जो रोटेशन ऑफ चार्जेस है, रोटेशन ऑफ चार्जेस है वो चलती रहे और जिसकी वजह से आपकी फ्लोइंग हो, फ्लो ऑफ करंट हो जाए। और जब फ्लो ऑफ करंट होगा तो आपका जो भी लाइट होगी वो ग्लो होना स्टार्ट हो जाएगी। सिंपल, ये आपके पास सेल लगा हुआ है और ये आपके साथ एक वायर अटैच है और एक वायर आपकी यहां से अटैच है इस जगह पर। इसी तरह ये पॉजिटिव आपके पास टर्मिनल है और ये आपके पास नेगेटिव है, और ये इलेक्ट्रॉन मूव this way, यानी कि ये जो लाइट बेसिक ये आपको जो एरो नजर आ रही है ये आपके बेसिकली इलेक्ट्रॉन्स हैं जो यहाँ पर क्या हो रहे हैं, मूव्स हो रहे हैं, क्या हो रहे हैं, मूव। और ये आपके पास क्या नजर आ रहा है, बल्ब नजर आ रहा है। अब होगा ये कि ये सेल बेसिकली इसमें से चार्जेस को क्या करेगा, पुश करेगा। जब ये चार्जेस को पुश करेगा तो यहाँ पे फ्लोइंग ऑफ करंट स्टार्ट हो जाएगी। जब फ्लो ऑफ करंट होगा तो आपका बल्ब ऑटोमेटिकली बर्न होना स्टार्ट हो जाएगा, यानी कि आपका ग्लो होना स्टार्ट हो जाएगा, आपकी आपको ये बल्ब आपको रोशनी देना स्टार्ट हो जाएगा। बट इसके लिए आपको किस चीज की जरूरत पड़ती है, वायर की जरूरत पड़ती है जिसके अंदर वो फ्लो होता है। अगर आपके पास वायर नहीं होगी तो ये बल्ब भी आपका ग्लो नहीं हो सकता। अब आपके पास कहा जा रहा है it is connected to a bulb by wires made up of metals, और ये वायर्स भी आपके पास किसकी होनी चाहिए, मेटल्स की होनी चाहिए, जिसको हम कनेक्ट करेंगे बल्ब के साथ। These wire let charge pass along them. There is a complete path from the positive end of the cell to the negative end. यानी कि ये भी कंपलसरी चीज है कि ये टर्मिनल यहां से निकलने के बाद यहां पर अटैच होना चाहिए बल्ब के साथ, और ये टर्मिनल यहां से निकलने के बाद यहां पर अटैच होना जरूरी है। अगर इनमें से कोई भी टर्मिनल अटैच नहीं हुआ तो भी ये बल्ब ग्लो नहीं होगा, क्योंकि इसके अंदर बीच में रुकावट आ चुकी है, और जब ये आपस में एक दूसरे के साथ कनेक्ट नहीं होगा तो किसी भी किस्म की ग्लोइंग नहीं होगी। अब आपके पास क्या कह रहा है, an electric circuit must have a complete conducting pathway.
एक आपके पास Electric Circuit जो होता है ये कंप्लीट कंडक्टिंग पाथवे होता है, यानी कि कंप्लीट कंडक्टिव कंडक्टिविटी है यहां से लेकर वहां तक का आपके पास process. If there are any gaps, अगर यहां पर किसी भी किस्म का गैप आता है, the charge can not flow, यानी कि अगर बिलफर्ज यहां से मैं इस तार को क्रॉप कट कर देता हूं तो आपको पता है ये जो वायर है ये यहां तक नहीं पहुंचेगी, और जब ये वायर यहां तक यानी कि फ्लोइंग नहीं होगी तो आपका ये बल्ब भी नहीं जलेगा। अब यानी कि अगर हम इसको यहां से कट कर दें, यहां से कट करें, कहीं से भी कट करें तो ये फ्लो नहीं होगा। इसकी एक सिंपल एग्जांपल हम इस तरह से लेते हैं आसान करने के लिए। अगर let suppose आप एक कमरे के अंदर मौजूद हैं और दूसरे कमरे में से अगर आप आ, सिंपल हम इसको इस तरह से लेते हैं कि अगर आप पानी भरते हैं, क्या भरते हैं, वाटर सप्लाई के थ्रू, मोटर के थ्रू आप पानी भरते हैं, और आपका जो पाइप है, पाइप एक एक जगह से लेकर या मोटर से लेकर किचन तक आता है। अब ये जो किचन तक आपका जो पाइप आता है, अगर उसको मैं बीच में से कट कर दूंगा तो क्या पानी जो मोटर से आ रहा था क्या वो किचन तक पहुंचेगा? नहीं। इसी तरह अगर आप इस करंट की वायर को, ये जो मेटल की वायर है, अगर आप इसको कट कर दोगे तो इसका फ्लोइंग ऑफ करंट जो होगा वो भी यहां पर रुक जाएगा, ये आगे तक नहीं जाएगा। और जब आगे तक नहीं जाएगा तो आपका पानी जिस तरह से किचन में नहीं पहुंचा था, इसी तरह इसका करंट इस बल्ब तक नहीं पहुंचेगा। और जब बल्ब तक नहीं पहुंचेगा तो it means ये बल्ब भी ग्लो नहीं होगा। यकीनन आपको ये टॉपिक क्लियर हो गया होगा। अब हमारे पास है switch. An electric current can be turned on and off by a switch. आप करंट को, electric current को टर्न ऑन टर्न ऑफ कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं आप? आपके पास सिंपल ये घर के अंदर switch मौजूद होता है। अब switch को जब हम ऑन करते हैं, क्या करते हैं, जब हम switch को ऑन करेंगे तो ये जो मेटेलिक रॉड होती है ये इसके साथ अटैच हो जाती है। क्या हो जाती है? इसके साथ अटैच हो जाती है, और ये switch क्या हो जाता है, ऑन हो जाता है। ये switch क्या हो जाएगा, ये रॉड इसके साथ आकर अटैच हो जाएगी। जैसे हम इसको ऑन करते हैं, जैसे मिसाल के तौर पे आपने कमरे का फैन ऑन करना है तो आपने इसको जैसे ऑन किया तो ये मेटेलिक जो रॉड होती है ये रॉड इसके साथ आकर अटैच हो जाती है। अब ये आप देख सकते हैं कि जो लास्ट टाइम हमने जो सर्किट के बारे में डिस्कस किया, तो अगर ये फ्लोइंग ऑफ करंट है ये बिल्कुल आपका करंट फ्लो होता रहेगा तो ये बल्ब जलेगा। अब जैसे ही हमने इसको इससे दूर किया, ये जो रॉड थी, ये जो मेटलिक मेटल यहां से लेकर यहां तक इसके साथ अटैच था, इसको हमने दूर किया तो ये ग्लो नहीं हुआ बल्कि ये बुझ गया। इसी तरह जब हमने इसको ऑफ किया तो यानी कि ये इससे दूर हो चुका था। क्या हो चुका था? इससे दूर हो चुका था। अब अगर आप इसको अटैच करोगे तो ये बल्ब वापस ऑन हो जाएगा, अगर आप इसको दूर रखोगे तो ये बल्ब ऑफ रहेगा। The switch forms a bridge in the path of the flow of electricity. When you turn the switch on, a small metal piece inside the switch completes the circuit. अब जैसे ही आप इसको ऑन किया तो ये जो रॉड है ये इसके साथ क्या हो गई, अटैच हो गई और ये आपका कंप्लीट सर्किट आप यहां से देख सकते हैं। ये वायर यहां से क्योंकि कंप्लीट इसके साथ जुड़ जाएगा तो ये कंप्लीट इस तरह से रॉड बिल्कुल कंप्लीट इस तरह से करंट फ्लो होगा और करंट फ्लो होता होता यहाँ तक पहुंच जाएगा। इसी तरह ये वाला करंट तो इजीली ऑलरेडी ही यहाँ पर फ्लो हो रहा है, यानी कि ये कंप्लीट सर्किट बन चुका है। और जब कंप्लीट सर्किट बन जाएगा तो हमें पता है कि ये बल्ब हमारा यहाँ पे क्या होना स्टार्ट हो जाएगा, ग्लो होना स्टार्ट हो जाएगा। अब हम बात करते हैं when you turn the switch off, जब आप switch ऑफ करते हैं तो ये यहां से इससे क्या हो जाएगा, दूर हो जाएगा। The metal piece moves away from the wire, इस वायर से क्या हो जाएगा, ये दूर हो जाएगा। And the electric current stop flowing. अब ये करंट यहां से आकर ये कहां पर चला गया, यहां पर चला गया। अब जब ये करंट यहां पर चला गया तो जिस तरह से मैंने पानी की एग्जांपल दी आपको, वो पानी वहां से किचन तक नहीं पहुंच रहा था। इसी तरह ये करंट अब यहां इस वायर तक नहीं पहुंच रहा, इस वायर तक नहीं पहुंचेगा तो बल्ब आपका ग्लो नहीं होगा। अदरवाइज अगर ये इसके साथ कनेक्ट होता, जिस तरह से हमने ऑन का प्रोसेस किया, जब ऑन किया तो ये इसके साथ क्या हो गया था, अटैच, और ये बल्ब आपका ग्लो होना स्टार्ट हो गया। अब ये जैसे ही इससे दूर हुआ तो आपका बल्ब भी ऑफ हो चुका है। आज के इंतहाई अहम दोनों टॉपिक्स थे जो कि अभी हमने रीड किए। एक टॉपिक आपका था current electricity और दूसरा आपका टॉपिक था switch.
Thank you for watching. Please subscribe my channel Dear Education.